Hello traders and welcome to the studio members. Nifty का चार्ट चल रहा है। अभी प्रीवियस डे की कुछ मार्किंग्स हमने कर रखी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है प्रीवियस डे का। आज जिस तरह की ओपनिंग थी और जो मूव अभी तक दिखाया है निफ्टी ने, क्लोजिंग आप देख लेना इस लाइन के नीचे ही होगी और ये पता चलेगा मार्केट क्लोज हो जाने के बाद में। तो आज का चार्ट आप फाइव सितंबर का चार्ट फाइव से हाँ फाइव सितंबर का चार्ट ओपन करके देखिएगा कि मार्किंग जो हम लोगों ने की है क्लोजिंग क्या इसके नीचे हो रही है या ऊपर हो रही है, क्योंकि अपनी रीडिंग और एनालिसिस के अकॉर्डिंग फ़िलहाल तो मॉर्निंग का मूव इतना हो गया है कि अब कोई अच्छा मूव एक्सपेक्टेशंस नहीं है। तो आज करीब तीसरा दिन है कि आज भी हमने ट्रेड अवॉइड किया है, कोई ट्रेड हमने नहीं किया क्योंकि मूव बहुत ज़्यादा साइडवे एक्सपेक्टेड है, कोई बहुत अच्छे मूव्स की उम्मीद नहीं है। फ़िलहाल मार्किंग करके हम इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं बट ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। एंड लग रहा है हमको ऐसा है कि प्राइस आज अपने रेजिस्टेंस को भी ब्रेक नहीं कर पाएगी और अगर डे लो ब्रेक कर देती तो बहुत बड़ी बात है, ये साइडवे ही रहेगी, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं साइडवे रहेगी। फ़िलहाल ये तो दूसरी बात है। आज का जो वीडियो डेडिकेटेड है अपना P&L स्टेटमेंट के ऊपर है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, या ये कहिए कि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट से बढ़ करके हम प्रॉपर पूरा का पूरा लेज़र आपके सामने शेयर करेंगे। कब कितनी डेट को हमने कौन सा ट्रेड एग्जीक्यूट किया, उसमें कितना लॉस हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ, ये चीज़ें आपको कोई नहीं दिखाएगा। मतलब बहुत ये मान के चलिए वन परसेंट लोग होंगे जो अपना प्रॉपर लेज़र ओपन करके दिखाएंगे आपको। सो टर्मिनल पर लॉगिन कर लेते हैं और ये कोई शो ऑफ नहीं है, सिंपली ये रहता है कि जो ट्रेड्स वगैरह हम कर रहे हैं क्या ये प्रॉपर वे में हो भी रहे हैं या नहीं, ये एक तरह से आप लोगों को समझ में आएगा। मैनेजमेंट क्या किस हद तक रोल प्ले करता है ये आपको समझ में आएगा। किस तरह से जो एनालिसिस रहती है, टेक्निकल एनालिसिस तो सेकेंडरी चीज़ हो गई, सबसे इम्पोर्टेंट होता है मैनेजमेंट। सो इस पूरे स्टेटमेंट से आपको एक मैनेजमेंट का लेसन शायद मिल सकता है। सो यहाँ पर लिमिट में जाते हैं। लिमिट में ये तो अपना करंट अकाउंट है, फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड अकाउंट का है। अभी विड्रॉ नहीं मारा हमने इसको क्योंकि इस मंथ से हम अपना रिस्क थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे। सो स्टेटमेंट पूरा स्टेटमेंट नहीं, एंट्रीज अगर हमें चाहिए तो लेज़र का एक यहाँ पर था ऑप्शन, हाँ ये रहा। देखिए लेज़र पर क्लिक करते हैं। सो लेज़र पर जैसे जाएंगे देखो पूरा एक डेट, कब क्रेडिट हुआ है, कल डेब-, कब डेबिट हुआ है, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। सो स्क्रीन बहुत छोटी आ रही है, नीचे कुछ एंट्रीज गायब हैं इसके अंदर की। डेट एक बार सेलेक्ट कर लेते हैं। हम लोगों को चाहिए प्रीवियस वन मंथ का, या वन का नहीं टू का ले लेते हैं। अगर टू का लेंगे तो ये अपना होगा जून जुलाई, मई जून जुलाई, ये जुलाई में आएगा, फर्स्ट जुलाई, ठीक है। ये टू मंथ्स का होगा शायद। स्क्रीन छोटी है, एक बार इसको रिफ़्रेश कर लेते हैं। स्क्रीन हमें बड़ी करनी पड़ेगी, कुछ एंट्रीज नीचे की गायब हो रही हैं।
हम्म, इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं फटाक से, शायद उससे हो जाए। नहीं नहीं नहीं, स्क्रीन बड़ी करनी पड़ेगी फ़िलहाल। अभी देखते हैं इसको। जो ऑप्शंस के पीछे हाथ धो करके सब लोग पड़े रहते हैं ना, इक्विटी के ट्रेड्स हैं और थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हमारा रिस्क है। जो भी लॉस और प्रॉफिट आप देख रहे हो, सिर्फ तीन हज़ार रुपये का मेरा रिस्क है, इससे ज़्यादा का रिस्क हम नहीं लेते। एक बार और इसको रिफ्रेश कर लीजिए। देखिए रिस्क हम बढ़ाएंगे, अब नेक्स्ट मंथ से हम रिस्क इंक्रीज़ करेंगे और ऐसा नहीं कि डबल कर देंगे। थ्री थाउजेंड का है, अभी जो मेरे मन में चल रहा है कि थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का हम रिस्क करेंगे। अब एक बार फिर से यहाँ पर डेट्स हमें सेलेक्ट करनी पड़ेगी क्योंकि इसको रिफ्रेश कर दिया था। सो, अगस्त, अगस्त हमने सेलेक्ट किया था लास्ट, जुलाई, जुलाई अगस्त नहीं जुलाई था, हम्म, जुलाई फर्स्ट जुलाई। सो फर्स्ट जुलाई अगर हम सेलेक्ट करेंगे तो इसमें हाँ पूरा टू मंथ्स का आ जाएगा। नीचे के डिजिट्स गायब हो रही हैं बहुत सारी, हमें स्क्रीन को वापस से री रिकॉर्ड पर लगाना पड़ेगा। हम्म, चलिए फ़िलहाल देख लेते हैं। थोड़ा सा अगर और नीचे आएंगे तो स्क्रॉल करने पर समझ में आ जाएगा। नहीं, ये जो अगस्त मंथ की शुरुआत हमारी हुई थी, ओपनिंग बैलेंस आपको शायद नहीं दिख रहा होगा नीचे से, ये हमें तो दिख रहा है बट आपको नहीं दिख रहा होगा। ये वाला ट्रेड आपको याद है, सेवनटीन थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ था, ये लास्ट वीक का अपना सबसे <laughs> हाईएस्ट प्रॉफिट था। और ऊपर में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ, और ये भी लास्ट वीक का ही था, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ है। बाकी इस वीक तो एक ही ट्रेड हमने किया था, शायद दो तारीख को ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। अभी फ़िलहाल जिस रो की हम बात करें तो नीचे देखिए ये वाली रो नहीं दिख रही थी हम लोगों को, जो ओपनिंग बैलेंस था अपना जुलाई का। सो ओपनिंग बैलेंस आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, करीब three lakh seventy eight thousand rupees से शुरुआत हुई थी। उसके बाद में फोर्टीन थाउजेंड का एक प्रॉफिट था, ये तो कुछ ब्रोकरेज शेयरिंग वगैरह हुआ था। और फिर देखिए यहाँ पर ये लॉस हुआ था अपना। तो कुल मिलाकर के जो विड्रॉल हुआ था अमाउंट अपना, वो चार लाख के आसपास का जुलाई में विड्रॉल हो गया था, है ना। अभी चार लाख का विड्रॉल करने के बाद में दो लाख हमने अपने अकाउंट में ही रहने दिया, बाकी दो लाख दस हज़ार रुपये हमने इसके अंदर और ऐड कर दिए। अब दो लाख दस हज़ार से पूरी जर्नी फिर से स्टार्ट हुई। तो अभी कितनी, चार लाख इक्कीस हज़ार अभी बनी हुई है। अब देखो यहाँ से क्या हुआ है, दो लाख दस हज़ार आने के बाद में धीरे धीरे करके अकाउंट्स अपने होते रहे, ट्रेड होते रहे। अब ये जितने भी ट्रेड हैं इनको तीन पार्ट्स में डिवाइड करो। एक तो वो जिसमें लॉसेज हुए हैं, ये देखो है ना, यहाँ पर भी देखो जब लॉस हो रहा है तो लगातार लॉस ही हो रहा है, ये देखिए लॉस ही हो रहा है, प्रॉफिट्स हो रहे हैं तो प्रॉफिट्स भी हो रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि देखो लॉसेज हो रहे हैं लेकिन ये मैनेजमेंट में है। ऐसा नहीं है कि हमारा थ्री थाउजेंड का इकतीस सौ का या जो रिस्क है मेरा वो बढ़ करके फिर बयालीस सौ पाँच हज़ार छः हज़ार पर जा रहा है, ट्रेड हमारे अपोजिट जा रहा है, हम फिर भी उसको होल्ड करें नहीं, जैसे स्टॉप लॉस चुपचाप बाहर, हम उसको होल्ड नहीं करते ज़्यादा। और ऐसा नहीं कि हमेशा बड़े बड़े टारगेट्स मिलते ही हैं, जो दूसरी चीज़ है। कई बार होता है प्राइस आपका साइडवे रह जाएगा। देखो साइडवेज, साइडवेज के भी आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे। जैसे ये देख लो छः सौ बानवे रुपये का प्रॉफिट, और आ जाओ छः सौ रुपये, छः हज़ार का प्रॉफिट वन इस टू टू, ये देखिए सेवन थाउजेंड का, सेवन थाउजेंड का प्रॉफिट वन इस टू टू मिल रहा है यहाँ पर, तो चलिए लॉस हुआ। फिर क्या है वन इस टू थ्री मिला है ना। यहाँ पर भी देखिए क्या है One is to two point five, क्योंकि तीन हज़ार का ही तो रिस्क, उससे ज़्यादा तो रिस्क है नहीं। और बड़े बड़े भी प्रॉफिट्स होते हैं, जैसे यहाँ देख लो पंद्रह हज़ार का है, सत्रह हज़ार का है, चौदह हज़ार का है, ग्यारह है, ग्यारह है, ग्यारह के बाद में फिर देखो सत्रह हज़ार का फिर से प्रॉफिट है, फिर दस हज़ार का है, ये भी तेरह हज़ार का है। सारी चीज़ें देखो, तीन चीज़ जो अभी हम आपसे बोल रहे थे कि लॉसेज भी हैं, कम प्रॉफिट्स भी हैं, और जब हमको प्रॉपर टारगेट मिला तो बड़े प्रॉफिट्स भी हैं। लेकिन सारी चीज़ों में आप कॉमन बात एक जो देखो कि वो है मैनेजमेंट, किस तरह से मैनेज करके हम काम कर रहे हैं। टेक्निकली आप स्ट्रांग हो या ना हो तो बात की बात है, लेकिन मैनेजमेंट बिल्कुल शुरुआत वो न्यू है, वो स्ट्रांग होना ही चाहिए, क्योंकि वो आपके हाथ में है। मार्केट तो आपको टारगेट देगी, स्टॉप लॉस लेगी, ये आपके हाथ में नहीं है। कब वो टारगेट देगी, कब स्टॉप लॉस लेगी, आप चाहो भी तो इसे कंट्रोल नहीं कर सकते, वो हम लोग नहीं करते हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हमारा रिस्क कितना है ये हम डिसाइड करते हैं। मेरे पास फ़ोन आते हैं, कुछ कॉल आती है, अक्सर हम बात करते हैं, जो मेरे पास कॉल आती है उनसे बात होती है। अच्छा, कुछ बातें होती हैं जो हमें याद रह जाती हैं, जैसे कि अगर कोई बड़ा लॉस बोलते हैं ढाई ढाई करोड़ रुपए का, अभी लास्ट वीक मेरे पास से कॉल आई थी, उन्होंने ढाई करोड़ का नुकसान किया है ऑप्शंस ट्रेडिंग के अंदर। ये तो बहुत ज़्यादा था। कुछ लोग हैं पचास लाख का नुकसान कर रहे हैं, कुछ डेढ़ लाख का नुकसान कर रहे हैं, कुछ पचास हज़ार का नुकसान कर रहे हैं, कुछ लोग हैं तीन लाख का, चार लाख का, पाँच लाख का, पच्चीस लाख का, पंद्रह लाख का, बीस लाख का, ऐसा नुकसान कर रहे हैं ऑप्शंस के अंदर। थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, देखो ऐसा नहीं कि ऑप्शंस में पैसा, यहाँ पर भी पैसा है। क्या करना क्या है आपको, बस अपनी टेक्निक्स को आसान बनाना है, टेक्निकल्स मजबूत कर लो अपना, थोड़ा थोड़ा सही मार्केट से पैसा रोज़ लेकर के घर जाओ। जो हम अक्सर बोलते हैं आपसे, सौ रुपये के स्टॉप लॉस बचा पाओगे तुम दो हज़ार का ही बचा लोगे। अगर सौ रुपये का ही नहीं बच पा रहा तो फिर आप बचा फिर पाँच सौ रुपये का भी नहीं पाओगे, और जो कैपिटल वो सारी साफ़ हो जाएगी। तो देखो यहाँ पर सारे ट्रेड्स वगैरह एग्जीक्यूट हुए, ये विड्रॉल हुआ था, और अभी का देखो कितना अपना अमाउंट है, चार लाख इक्कीस हज़ार के आसपास का है। तो अभी विड्रॉल नहीं किया है हमने, थोड़े दिन के बाद हम विड्रॉल मानेंगे, जब पाँच के ऊपर निकलेगा तो हमारे पिछले तीन दिन से तो ट्रेड ही नहीं मिल रहा है। अगर मिलता तो चार लाख चार के तो हो सकता है चार लाख तीस हज़ार या चार लाख चालीस हज़ार होता है, या हो सकता है हम लॉस में होते अभी आठ नौ हज़ार रुपये के, फिर हमारा लॉस भी हो रहा होता है, क्योंकि मार्केट साइड में प्रॉफिट में तो नहीं ही होते, आ, क्योंकि साइड में मार्केट ही है तीन दिन से फ़िलहाल। तो अभी ये पाँच के ऊपर अगर ये निकलता है अपना प्रॉफिट, पाँच के ऊपर अगर इस महीने निकला ना, तो फिर हम इसको विड्रॉल करेंगे। और जो हमारा रिस्क थ्री थाउजेंड का है, अभी अब हम इस रिस्क को बढ़ा करके थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक लेकर के जाएंगे। ऐसा नहीं कि थ्री थाउजेंड से सीधे हमने सिक्स थाउजेंड कर दिया, फाइव हंड्रेड हम इंक्रीज़ करेंगे, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड या देखेंगे फोर थाउजेंड अगर हो पाएगा तो फोर थाउजेंड। फिलहाल अभी जो मेरे मन में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही है। शुरुआत ही कितनी से हुई थी पता है आपको? फाइव हंड्रेड रुपीज़ से, पाँच सौ रुपये से शुरुआत की थी, पाँच सौ से हज़ार, हज़ार से पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से दो हज़ार, दो से ढाई, ढाई से तीन, तीन से अब साढ़े तीन की उम्मीद है, हो सकता है। तो सिंपल वे में जो भी वीडियोस हम अपलोड करते हैं चैनल पर या जो भी शॉर्ट वीडियोस में आपको टेक्निक्स बता देना, उनको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस किया करो। देखो इक्विटी में अगर एक बार आप प्रॉफिटेबल हो गए तो फिर आप दुनिया की किसी भी मार्केट में विजय कर लोगे। प्रॉफिटेबल होने का मतलब क्या है? इक्विटी के अंदर प्रॉफिटेबल होने का मतलब क्या है? मतलब कि आप टेक्निकल तौर पर स्ट्रांग हो चुके हो, वॉल्यूम्स पढ़ने के अब आपको तमीज़ आ चुकी है, नेकेड आइज से एनालिसिस आप कर लेते हो चार्ट्स की, एक सेंटिमेंट क्या वो समझ में आ, आ जाता है आपको, कैंडल टू कैंडल आपकी जो रीडिंग्स हैं वो आपको समझ में आ जाती है, वो पकड़ लेते हो आप, है ना। आपका जो रिस्क मैनेजमेंट है, आपको जो मनी मैनेजमेंट है, जो आपकी साइकोलॉजी वो स्ट्रांग हो चुकी है। ये सब करने के लिए इक्विटी की फील्ड ही सबसे बेहतर है, क्योंकि आप जितना चाहो उतना रिस्क ले सकते हो। चाहो तो सौ रुपये का रिस्क ले लो, चाहो तो एक हज़ार का ले लो, लेकिन इसके अलावा किसी और फील्ड में ये लिबर्टी है ही नहीं। किसी और मार्केट में आप कहो तो कि ऑप्शंस में तो नहीं होगी, पैसा फूंकोगे आप। ऑप्शंस में तो मेरे पास कमेंट्स आते हैं कई सारे कि आपको रिस्पेक्ट करनी चाहिए अदर ट्रेडर्स की या जो लोग भी ऑप्शंस करें, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप ही एक पूरी दुनिया में ट्रेडर हो, है ना। अब आर्ग्यू करने के लिए लोग तो आर्ग्यू करेंगे ही करेंगे, लेकिन हमें उसकी रियलिटी पता है, शायद आप उसके गवाह भी हो। अगर आप ऑप्शंस करो तो आपको उसकी रियलिटी पता होगी, है ना, कि आप एड़ी चोटी का जोर लगा लो फिर भी zero point zero zero one percent ही चांस है कि आप उसके अंदर प्रॉफिट बना पाओगे, और अगर गलती से बन गया तो उसको होल्ड, होल्ड कर पाओगे या उसको घर तक ले जा पाओगे, ये बड़ी बात है। पूरे हफ्ते बनाओगे, लास्ट वीक में पूरा सफा हो जाता है, वो अंधेरा कुआं है। ऑप्शंस ट्रेड करने का इंस्ट्रूमेंट नहीं है, वो हेजिंग का इंस्ट्रूमेंट है, उसका यूज़ हेजिंग के लिए किया जाता है। आपने कोई स्टॉक बाई कर लिया, मान लो हमने रिलायंस बाई किया, अभी कोई न्यूज़ या कुछ रिजल्ट्स इलेक्शंस वगैरह कुछ आने वाले हैं, लग रहा है कि यार हमने तो बाई किया था, वो ऐसा ना हो डंप कर जाए, नीचे कर जाए, तो हम क्या करते हैं उसको कॉल बाई कर लेते हैं। अगर मान लो मेरा स्टॉक नीचे भी गया तो वो कॉल ऊपर जाएगा, थोड़ा सा प्रॉफिट अपना कवर हो जाएगा, ये जो लॉस होता है वो कवर हो जाएगा। तो इन कंडीशंस में ऑप्शंस का यूज़ करके हम लोग अपने प्रॉफिट्स को, अपने जो लॉसेज हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं, और इसीलिए इनका इन्वेंशन भी हुआ था। फिलहाल देखो यहाँ की बात तो सीधे चली गई ऑप्शंस में। आप खुद समझदार हो, अक्सर हम बातें आपसे बताते रहते हैं, ये सारी पहली बार नहीं बोल रहे हैं, तो उधर अपना ध्यान भी रखो, इधर टेक्निकल तौर पर अपने आप को खूब स्ट्रांग करो, खूब स्ट्रांग करो और काम करो। अब देखो एक एक डेट्स आपको दिख रही हैं और उनके आगे ये सारे अपने ट्रेड्स दिख रहे हैं, ठीक है। तो लॉस प्रॉफिट ग्यारह हज़ार का छः सौ, चौदह सौ, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, सत्रह हज़ार, दस हज़ार, फिर से लॉस, फिर पंद्रह हज़ार, फिर ये रेफरल है, है ना। इस तरह से धीरे धीरे करके बड़ा पैसा बन जाता है। थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा होता जाएगा, बड़ा पैसा बनेगा। सारा फोकस करो, जो स्टॉप लॉस लगा रहे हो स्टॉप लॉस प्रोटेक्शन में सारा ध्यान उसमें लगा दो। प्राइस को किधर जाना किधर नहीं जाना भूल जाओ, बस स्टॉप लॉस प्रोटेक्ट करने के ऊपर पूरा जोर लगा दो, आप पैसा बना ले जाओगे।
कुछ दिन पहले भी टेलीग्राम ग्रुप पर हमने इसी तरह की एक शीट मनी मैनेजमेंट की आप लोगों को शेयर की थी। देखो सारी एडिशनल टिप्स इसके अंदर रखी हैं। Monitor market correlations, avoid chasing losses, keep trading records, उसके रिकॉर्ड्स बनाओ, consider multiple time frames like hourly, daily या वीकली का हो गया। लीवरेज का इस्तेमाल बहुत सोच समझ करके करो। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट या ट्रेड प्लान भी करना है तो प्रॉपर एक प्लान बनाओ, स्टिक रहो अपने ट्रेडिंग प्लान के ऊपर। डिसिप्लिन, उस डिसिप्लिन को मेंटेन करो। रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा। सिर्फ दो परसेंट या उससे कम का ही रिस्क लो और यही रूल होता है। पोजीशन साइजिंग को बहुत ध्यान से रखो और इमोशनल ट्रेडिंग कभी नहीं कि बस मन किया कर दिया, अंदर से लग रहा है कि नहीं, नहीं ये तो ऊपर जा रहा है फटाक से चलो बाई कर लेते हैं, लगे कि नहीं। इस तरह की चीज़ें अगर आपको फील हो रही है ना लाइव मार्केट में तो छोड़ दो। ये कुछ चीज़ें हैं, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले उसको देख लो, समझ लो। क्वेश्चंस, कोई भी क्वेश्चन किए बगैर आपको किसी तरह की एक्टिविटी नहीं करनी, एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं करनी है। इमोशनल ट्रेडिंग हमें नहीं करनी है। Thanks, good bye and I hope कि वीडियो से कुछ बहुत चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। So thanks and we will meet again.